जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। हमारे देश में इस समय लिबरल्स की हालत बहुत गंभीर है, क्योंकि राहुल गांधी के दौरे के ठीक बाद में जब मोदी जी अमेरिका पहुंचे तो वहां पर वहां की संसद में मोदी के साथ सेल्फी लेने के लिए और ऑटोग्राफ लेने के लिए होड़ सी मच गई। लेकिन बेचारे राहुल गांधी जी जब अमेरिका पहुंचे थे तब वो ट्रकों में घूम रहे थे और बाद में पता चला था कि वो ट्रक ड्राइवर भी कांग्रेस से ही जुड़ा हुआ है। खैर, प्रधानमंत्री narendra modi का अमेरिका में जोरदार स्वागत किया जा रहा है और इस बात से कई लोगों को तकलीफ होना लाजमी भी है और इसमें हम कुछ कर भी नहीं सकते। दरअसल मोदी ने गुरुवार को संसद के संयुक्त सत्र को संबोधित किया। इसमें संसद के सदस्यों और भारतीय अमेरिकी समुदाय ने हिस्सा भी लिया। पीएम के भाषण के दौरान जमकर तालियां बजती रहीं। तालियों के साथ साथ मोदी मोदी के जयकारे गूंजते रहे। अमेरिकी सांसदों ने pm modi के साथ सेल्फी लेने के लिए होड़ भी मचा दी। यहां तक कि ऑटोग्राफ के लिए लोग लाइन में भी खड़े हुए दिखाई दिए। इतना ही नहीं, pm modi के भाषण का खड़े होकर स्वागत भी किया गया। करीब एक घंटे के संबोधन में सांसदों को क्यूरियोसिटी के साथ सुनते देखा गया। सदन में pm modi को 12 बार सांसदों की तरफ से स्टैंडिंग ओवेशन भी मिला, जबकि दो मौके ऐसे आए जब गैलरी में मौजूद भारतीय अमेरिकी समुदाय ने अलग से खड़े होकर उनका अभिवादन किया। पूरे सत्र के दौरान कुल मिलाकर 14 बार pm modi को स्टैंडिंग ओवेशन मिला। पीएम ने प्रतिनिधि सभा के अध्यक्ष केविन मैकार्थी की संयुक्त सत्र संबोधन पुस्तिका पर हस्ताक्षर भी किए। जाहिर सी बात है, ये सब देखकर भारत के लिबरल सुन्न पड़े हुए हैं, क्योंकि उनको समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर भड़दौन लगाएं तो कहां कहां लगाएं। pm modi का लोकप्रियता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उनका भाषण खत्म होने के बाद सांसदों के बीच pm modi का ऑटोग्राफ लेने के लिए होड़ मच गई। प्रधानमंत्री ने जब अपना भाषण समाप्त किया तो सांसदों और भारतीय समुदाय के लोगों ने तालियां बजाकर उनका स्वागत किया। वे उनका ऑटोग्राफ लेने और उनके साथ सेल्फी लेने के लिए दौड़ पड़े। उन्होंने pm modi से बातचीत की और भारत माता की जय और वंदे मातरम के नारे लगाते हुए सुने गए। प्रधानमंत्री ने संबोधन के दौरान भारतीय मूल के अमेरिकी समुदाय को भी छुआ। मोदी ने अमेरिकी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस की ओर इशारा करते हुए कहा कि यहाँ लाखों लोग ऐसे हैं जिनकी जड़ें भारत में हैं। हमारे बीच भारतीय मूल के कई अमेरिकी बैठे हैं, इनमें से एक मेरे ठीक पीछे बैठी जिन्होंने इतिहास रच दिया है। प्रधानमंत्री की टिप्पणी पर सदन में लोग हंसे और खूब तालियां भी बजाई गईं। वे तब और भी खुश हुए जब मोदी ने कहा कि मुझे बताया गया कि समोसा कॉकस अब सदन का स्वाद बन चुका है। मुझे उम्मीद है कि जल्दी ही विविध भारतीय व्यंजन भी यहाँ पर नजर आएंगे। बता दें कि यूएस में भारतीय मूल के अमेरिका के राजनेताओं को अनौपचारिक तौर पर समोसा कॉकस कहा जाता है, जो या तो प्रतिनिधि सभा या सीनेट का हिस्सा है। ये शब्द अमेरिकी कांग्रेस में देसी सांसदों की बढ़ती संख्या को बढ़ावा देने के लिए भारतीय मूल के अमेरिकी नेता और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के सदस्य राजा कृष्णमूर्ति ने गढ़ा है। बताते चलें कि अमेरिका में करीब 40 लाख भारतीय मूल के लोग रहते हैं। इनमें से 15 लाख से अधिक लोग अमेरिकी वोटर हैं। ऐसे में ये संख्या किसी भी पार्टी को चुनाव जिता सकती है या हरा सकती है। कई मौकों पर सांसदों ने खड़े होकर मोदी के संबोधन की सराहना भी करी। जब मोदी ने कहा कि अफ्रीकी संघ को जी ट्वेंटी की स्थायी सदस्यता दी जानी चाहिए, इस पर तो सांसदों ने खड़े होकर इस बात का स्वागत किया। उनका कहना है कि विचार, देखभाल और कंसर्न समय की मांग है। ग्लोबल साउथ को आवाज़ देना ही आगे बढ़ने का एकमात्र रास्ता है। इसलिए मेरा पूर्ण भरोसा है कि अफ्रीकी संघ को जी ट्वेंटी की पूर्ण सदस्यता दी जानी चाहिए।
प्रधानमंत्री के संसद में पहुंचते ही पहले मोदी मोदी के नारे गूंजे, खास करके महिला सांसदों में खासा उत्साह भी देखने को मिला। नारों की गूंज के बीच में स्पीकर केविन मैकार्थी ने पीएम मोदी को संसद का संबोधन करने के लिए आमंत्रित किया। प्रधानमंत्री ने अपना संबोधन नमस्कार से शुरू किया। उन्होंने कहा कि अमेरिकी संसद को संबोधित करना सम्मान की बात है। संसद के सदस्यों का उत्साह देखते ही बन रहा है। पीएम ने ट्वीट भी किया और लिखा कि जो बाइडेन के साथ आज की बातचीत व्यापक और सार्थक रही। भारत विभिन्न क्षेत्रों में संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ काम करना जारी रखेगा। जाहिर सी बात है, ये सब बातें सुनकर कई सारे लिबरल्स को बुरा लगने वाला है, लेकिन क्या कर सकते हैं, यही हकीकत है कि एक हमारा भारत का राजनेता बाहर जाकर भारत की बुराइयां करता है, उसके बारे में कोई चर्चा नहीं होती, और दूसरा व्यक्ति भारत की तारीफें करता है और उसके बारे में आप देख लीजिए क्या कुछ होता है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।